नमस्कार भक्तजनों, मैं आपको अहोई अष्टमी की पूजा विधि और कथा सुना रही हूँ। अहोई का अर्थ अनहोनी को होनी बनाना होता है। इस दिन अहोई माता की पूजा की जाती है। अहोई अष्टमी का व्रत दिन भर निर्जल रहकर किया जाता है। अहोई माता का पूजन करने के लिए तड़के उठकर मंदिर में जाती हैं, वहीं पर पूजा के साथ व्रत का आरंभ होता है। शाम को पूजा के बाद कथा सुनने के बाद व्रत पूरा किया जाता है। इस दिन महिलाएं शाम को दीवार पर ओही माता का चित्र बनाती हैं, उसके आसपास सेई और सेई के बच्चे भी बनाती हैं। महिलाएं पूजा के लिए चांदी की एक अहोई भी बनाती हैं, जिसे स्याऊ कहते हैं। उसमें चांदी के दो मोती डालकर विशेष पूजन किया जाता है। तारे निकलने के बाद अहोई माता की पूजा शुरू होती है। पूजन से पहले जमीन को साफ करके पूजा का चौक पूर के एक लोटे में जल भरकर उसे कलश की तरह चौकी के कोने पर रखते हैं, पूजा करते हैं। इसके बाद इसकी कथा सुनी जाती है। अपनी संतान की दीर्घ आयु, स्वस्थ एवं मंगलमय जीवन के लिए महिलाएं प्रार्थना करती हैं। पौराणिक कथा इस प्रकार है। एक साहूकार था जिसके सात बेटे सात बहुएं थी, एक बेटी थी। सब कोई मिट्टी लेने गई। मिट्टी खोदते समय ननद के हाथ से स्याहू का बच्चा मर गया। स्याहू माता बोली, मैं तेरी कोख बांधूंगी। तो ननद ने अपनी सारी भाभियों से कहा, लेकिन ननद के बदले में अपनी कोख बंधवाने के लिए छह भाभियों ने मना कर दिया। पर उसकी छोटी भाभी ने सोचा कि नहीं बंधवाएंगे तो सासू जी नाराज हो जाएंगी, तो छोटी भाभी ने अपनी कोख बंधवा ली। अब उसके जो बच्चा होता हुए होई सात के दिन मर जाता। एक दिन उसने पंडिताइन बुलाकर पूछा कि क्या बात है, मेरे बच्चे होई सात के दिन मर जाते हैं। तब पंडिताइन बोली कि तू सुरभि गाय की सेवा किया कर, सुरभि गाय स्याऊ माता की सहेली है, वह तेरी कोख छोड़ेगी तो तेरे बच्चे जिएंगे। अब वह सुबह उठकर सुरभि गाय का सारा काम कर जाती। गऊ माता बोली, आजकल कौन मेरी इतनी सेवा करता है, मेरी बहुएं तो क्या करेंगी, वो तो लड़ाई करती रहती हैं। आज देखा जाए कि कौन मेरा काम करता है। गऊ माता ने सुबह उठकर देखा, एक साहूकार के बेटे की बहू है जो सारा काम करके जाती थी। गऊ माता बोली, तुझे किस चीज़ की इच्छा है जो तू मेरा इतना काम करती है, मांग, क्या चीज़ मांगती है? तब साहूकार की बहू बोली, मुझे वचन दो। गऊ माता ने उसे वचन दिया। तब साहूकार की बहू बोली कि स्याहू माता तुम्हारी सहेली है और स्याहू माता के पास मेरी कोख बंधी है, उनसे मेरी कोख छुड़वा दो। फिर गऊ माता ने उसे सात समुद्र पार अपनी सहेली के पास ले जाने लगी। तो रास्ते में धूप थी, इसलिए वह एक पेड़ के नीचे बैठ गई।
थोड़ी देर में सांप आया और पेड़ पर गरुड़ पंखनी का बच्चा था, जिसे वह डसने लगा। तो साहूकार की बहू ने सांप को मारकर डाल के नीचे फेंक दिया और बच्चे को बचा लिया। गरुड़ पंखनी आई, आकर साहूकार के बेटे की बहू को चोंच मारने लगी। तो साहूकारनी बोली, मैंने तेरे बच्चे को नहीं मारा, सांप तेरे बच्चे को मार रहा था, मैंने तो तेरे बच्चे को छिपाया है। तब गरुड़ पंखनी बोली, मांग क्या मांगती है? वह बोली, सात समुद्र पार स्याहू माता रहती है, हमें तो तुम उनके पास पहुंचा दो। गरुड़ पंखनी ने अपनी पीठ पर बैठाकर दोनों जनों को स्याहू माता के पास पहुंचा दिया। स्याहू माता बोली, आ बहन, बहुत दिनों बाद आई। स्याहू माता बोली, मेरे सिर में बहुत जुएं हो गई हैं। तो गऊ माता बोली, मेरे साथ जो है इससे जुएं निकलवा लो। साहूकार की बहू ने उसकी सारी जुएं निकाल दी। स्याहू माता बोली, तूने मेरी बहुत भलाई की, तेरे सात बेटे सात बहुएं हों। बहू बोली, मेरे तो एक बेटा भी नहीं है, सात बेटे कहाँ से होंगे? स्याहू माता बोली, क्यों नहीं होंगे? तब वह बोली कि मुझे वचन दो। तो स्याहू माता बोली, वचन ये वचन, वचन उके तो धोबी कुंड पर कंकरी हूँ। जब साहूकार की बहू बोली, मेरी कोख तो तुम्हारे पास बंधी हुई है। तब स्याहू माता ने कहा, तूने तो मुझे बहुत ठगा, मैं तेरी कोख तो नहीं खोलती, लेकिन आज खोलनी पड़ेगी। जो तेरे घर में तुझे सात बेटे मिलेंगे, तू उस्मन करियो, सात होई माता, सात मांडियो, सात कढ़ाई करियो। वह घर गई, देखा कि वहाँ सात बेटे बहुएं बैठी हैं, खूब धन हो गया। उसने सात होई मांडी, कोई दीवार पर, कोई मटके पर, कोई कहीं, सात उजमन करे, सात कढ़ाई करी। उधर सारी दौरानी जिठानी कहने लगी, जल्दी जल्दी चौका पूजा कर लो, नहीं तो सब कोई रोने की आवाज़ आएगी। थोड़ी देर में उन्होंने अपने बेटे से कहा, देख कर आओ, आज वह रोई क्यों नहीं? वह देखकर बोला, आज तो चाची होई मान रही है, खूब उचमन हो रहा है। फिर दौड़ जिठानी दौड़ी दौड़ी गई तो देखा कोख छुड़ा लाई। वह सब बोली, तुमने कोख कैसे छुड़ाई? वह बोली, मैंने तो कोख बंधा ही नहीं, लेकिन स्याहू के बच्चे के मरने के लिए कोख बंध गई। अब स्याहू माता ने मुझ पर दया करके मेरी कोख खोल दी। स्याहू माता जैसे साहूकार की बहू की कोख खोली, ऐसे सब पर कृपा करना, सबकी सहायता करना।